दिल्ली का साहिल बना अफ्ताव उसने अपनी दोस्त के टुकड़े तो नहीं किये लेकिन जो किया वो टुकड़ों से कम नहीं था साहिल ने साक्षी के उपर एक नहीं बलकि 40 बार चाकूँ से हमला कर दिया जब हैवान साहिल का इससे भी मन नहीं भरा तो उसने साक्षी के उपर पत्थर दे मारा इसके बाद उसने साक्षी के मरत सरीर पर लाद घूसे भी बरसाए यह सारी घटना वहां लगे CCDV कैमरे में कैद हो गई लेकिन इसके अलाबा वे लोग भी कैद हुए जो यह सब देखते हुए चुपचाप निकल रहे थे किसी ने कुछ नहीं किया और उस हैवान साहिल को उसके हैवानियत के लिए होसला देने का काम किया यह दिली के दिलवाले लोग एक लड़की तडप रही है हैवान चाकूओं से लड़की को गोंद रहा है लेकिन लोगों को देखिए दिली के दिलवालों को देखिए मूग दर्शक बने तमासा देखते रहे निकलते रहे दिली के शाहबाद डेरी की एक गली लोग आ जा हैं अचानक एक लड़का हाथ में कुछ लिए एक लड़की पर हमला करने लगता है आसपास के लोग सहम जाते हैं बच कर निकलने लगते हैं वह यूबक दनादन चाकू चलाता रहता है एक दो तीन चार गिंती भूल जाएंगे भीड तितर बितर हो जाती है लड़की निडाल हो चुकी है इसके बाब जूत यूबक चाकू मारे जा रहा है इतने से भी उसका मन नहीं भरा एक पत्थर उठाता है उससे लड़की को कुछलना शुरू कर देता है करीब एक मिनिट तक दिल्ली की इस गली में हैवानियत का नंगा नाच चलता है फिर वे यूवक वहां से जाता दिखता है मगर बात यहीं खत्म नहीं होती कुछ सेकेंड में लोटता है लड़की को एक नजर देखता है फिर एक बड़ा सा पत्तर उठाकर पूरे दम से उस पर वार करने लग जाता है हैरानी की बात देखिए जब यह सिर्फिरा बरबरता करता दिख रहा था वहां से कैई लोग बुजर रहते मगर किसी ने उसे नहीं रोका और रोकने की हिम्मत भी नहीं दिखाई बता देखि शाहबाद डेरी के दी बलोक में रवीवार रात नाबालिक लड़की की चाकू घोप कर हत्या कर दी गई नाबालिकी पहचान शाहबाद डेरी के E-Block की साक्षी के रूप में हुई है नाबालिक साक्षी अपने दोस्त भाबना के जनम दिन की पार्टी में शामिल होने जा रही थी पूरी खबर के मुताबिक नाबालिक के मडर का संसनी के CCTV फुटेज सामने आया है राजधानी के शाहबाद डेरी इलाके में साहिल नाम के शक्स ने 16 वर्षी साक्षी की चाकू और पत्थरों से हत्या कर दी CCTV फुटेज में देखा गया कि कहसू नहीं होने पर लड़की को गली में रोकता है और उस लड़की पर चाकू उसे ताबड तोड हमला कर देता है